दोस्तों नमस्कार। एक बहुत अच्छा टॉपिक मेरे दिमाग में आया है कि छात्रों के लिए है कि पढ़ाई कैसे करें। बच्चे बहुत से पूछने लगते हैं कि कैसे पढ़ना है, हम किस तरह से पढ़ें ताकि हमारे अच्छे अंक आ जाएं, हम सत्तर अस्सी नब्बे प्रतिशत पंचानबे प्रतिशत कैसे लेके आ जाएं। तो पढ़ाई कैसे करें? पढ़ाई करना एक कला है। देखिए, शिक्षा मानसिक रूप से जब तक मन नहीं होगा, आपका शरीर का स्थान तो रहता ही है कि जब बच्चा पढ़ेगा और उसका मन लगेगा, उसमें साधन होंगे तो ही वो पढ़ेगा। तन मन धन, शरीर में तीन, शिक्षा में तन मन धन तीनों की आवश्यकता होती है। और जब ए, मन यदि नहीं लगेगा बच्चे का तो वो सही पढ़ाई नहीं कर सकता। इसलिए सबसे महत्वपूर्ण होता है मन। अच्छा, पढ़ाई कैसे करें, ये मेरे दिमाग में आया था। आप कैसे पढ़ाई करते हैं? एक तो ये तरीका होता है कि सीधे सीधे बच्चे याद कर लेते हैं। अब याद कर लिए तो उनको क्या करना है, जाके कॉपी में लिख दिए, नंबर मिल गया, ओहो मैं कक्षा में प्रथम आ गया, सबसे ज्यादा नंबर आ गया मेरा। तो ये तो गलत है। क्यों क्यों गलत है? इसलिए गलत है कि बच्चा याद करके उसको लिख करके नंबर ला करके खुशी हो रहा है, वास्तव में तो उसका अर्थ जानता ही नहीं है शब्द का, तो उसको पढ़ने का कोई मतलब ही नहीं है। तो सफलता में असफलता है, सफलता हुआ कोई मतलब का नहीं, तब भी असफल हो आप। जब आप अपने शिक्षा को समझ नहीं पा रहे हो, किसी को दे नहीं पा रहे हो, उसको व्यवहारिक रूप में ला नहीं पा रहे हो, तो आपके पढ़ने का कोई मतलब नहीं है। ऐसे बहुत से बच्चे हैं, भारत की बात कर रहा हूं, भारत में ऐसे बहुत से बच्चे हैं, मेरे ख्याल से चालीस पचास परसेंट साठ परसेंट बच्चे ऐसे होंगे, साठ से ज्यादा भी होंगे, सत्तर अस्सी परसेंट बच्चे ऐसे होंगे भारत में, चाहे वो सीबीएसई हो कोई भी कोर्स हो, वो बच्चे याद करके और परीक्षा पास कर लेते हैं और नौकरी तक में लग जाते हैं।
नौकरी में भी रटंत मार लिए, नौकरी में लग गए, वेतन मिलने लगा और उनका जीवन हो हो गया, बहुत आराम में हो गए। वो ये समझते हैं हम बहुत बड़े साहब हो गए, कोई भी पद हो, लेकिन वास्तव में व्यवहारिक ज्ञान में ज़ीरो होते हैं। ऐसे बहुत हैं, एक नहीं बहुत की बात कर रहा हूं। तो पढ़ाई कैसे करें? पढ़ाई करने के लिए जो है बच्चे को जब तक शब्दों का अर्थ का ज्ञान नहीं होगा, शब्दार्थ का अनुभव नहीं होगा, वह ये नहीं जानेगा कि मुझे जो है, जो मैं पढ़ रहा हूँ वह किससे संबंधित है, क्या है, उसका उपयोग क्या है, उसका अर्थ क्या है, वह किस लिए है और कहाँ पर उपयोग होगा। हम देखो, शिक्षा जो है, बच्चा हो या बूढ़ा कोई भी हो, कुछ भी किताब पढ़ते हैं या कुछ भी सीखते हैं तो उसका कोई ना कोई अर्थ जरूर होता है। लेकिन जब हम सीख रहे होते हैं, पढ़ रहे होते हैं, तो उसका अर्थ यदि हमको मालूम नहीं होगा या हम जानने की कोशिश नहीं करेंगे या उसको हम व्यवहारिक रूप में नहीं लाएंगे तो वो जी वो पढ़ाई हमारी जीरो है। एक है जैसे तोता है, तोते को राम राम कहो तो वो राम राम कहने लगता है, लेकिन तोते से पूछो क्यों तोते राम का अर्थ बता देगा तो बोलेगा राम राम राम, इसके अलावा वो कुछ नहीं बोलेगा। वो ये नहीं बोल सकता कि राम भगवान है जिनका मैं नाम ले रहा हूं। तोते को ये ज्ञान नहीं है। इसलिए बच्चा यदि पढ़ करके याद करके परीक्षा पास करता है और खुश होता है तो वो उसी तोते के समान है। अब जब वो अर्थ जानने की कोशिश करता है, उसको व्यवहारिक जानने, उसका अर्थ का उपयोग क्या है, भाषा क्या है, शब्द कहाँ उपयोग होगा, कैसे उपयोग होगा, किसके लिए है, क्या है, इसका ज्ञान बच्चे को होना जरूरी है। तो वो आदर्श और चरित्रवान श्रेष्ठ बच्चा होगा यदि वो अपने व्यवहारिक रूप में शिक्षा को लेकर के चलता है और शब्दों के अर्थ समझता है, उसको गहराई से समझता है, उसको समझ के पढ़ता है, समझ के परीक्षा देता है, अपनी भाषा का उपयोग करता है, तो वो बच्चा श्रेष्ठ बच्चा है और वो आगे चल के बहुत अच्छा हो सकता है, खुद के लिए, परिवार के लिए, समाज के लिए, राष्ट्र के लिए और विश्व के लिए भी हो सकता है।
तो अर्थों का ज्ञान अनिवार्य है। श्लोक पढ़ लिए, कराग्रे वस्ते लक्ष्मी कर मध्य सरस्वती कर मूले तो गोविंदा प्रभाते कर दर्शनम। समुद्र वसने देवी पर्वत स्तन मंडले विष्णु पत्नी नमस्तुभ्यम पादय स्पर्शम क्षमस्वेत। लेकिन वास्तव में क्या हम इसका हिंदी अर्थ जानते हैं क्या? क्या हमने कभी कोशिश किया क्या? क्या हम किसी को बता सकते हैं क्या? यदि हम नहीं जानते तो हमारे पढ़ने का कोई मतलब नहीं है। हमको वही चीज सुनना चाहिए, वही चीज पढ़ना चाहिए जिसका हम अर्थ जानते हो और अपने व्यवहारिक रूप में ला सकें और किसी को समझा सकें और वो भूले ना। जब कोई चीज व्यवहारिक रूप में आ जाती है तो वो नहीं भूलती है। ओके, नमस्कार।